जय श्री कृष्णा दोस्तों welcome back to our channel. I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो, दोस्तों जो आप ये मेकअप लुक देख रहे हैं दोस्तों ये मैं एक बर्थडे पार्टी में जा रही थी उसके लिए मैंने क्रिएट करा था और आप इसे इंडियन वेस्टर्न किसी के साथ भी कर सकते हैं हमारे टीनेजर्स भी कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है और आई मेकअप बहुत ही अच्छा हुआ जैसे कि आप देख रहे हैं और न्यूड मेकअप है ये और परफेक्ट है। अब समर्स में भी कर सकते हैं और अभी जाती हुई सर्दियाँ उसमें भी आप कर सकते हैं। मैंने पूरी कोशिश करी है मैं आपको अच्छे से सारे स्टेप्स बता के इस मेकअप लुक को आपके साथ शेयर करूँ। और दोस्तों कोई फ़िल्टर नहीं है, जैसा नेचुरल मेरा मेकअप लुक निकल कर आया था वैसे ही ये आपके सामने है। इसमें कोई फ़िल्टर नहीं है, कोई एक्स्ट्रा लाइट नहीं है। नॉर्मल लाइट में मैंने शूट करा था और नॉर्मल लाइट की ही एक क्लिप है विदाउट एनी फ़िल्टर। तो आइए दोस्तों फाइनली हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों हम फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेंगे। थोड़ी तबीयत भी ठीक नहीं थी, लेकिन आप बाद में देखेंगे मेकअप करने के बाद काफ़ी फेस पे ग्लो आ गया था और थोड़ा सा लग रहा था कि हाँ बेटर फील हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने मॉइस्चराइज़र अच्छे से लगा लिया है। मिनट का गैप देना है, इसको अच्छे से एब्जॉर्ब होने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों मैं लूँगी लिप बाम। ये मैंने ब्लू हेवन की ली है, थोड़ी ख़त्म हो गई है तो मैंने इसे फिंगर की हेल्प से लगा ली है। तो जिस तरह से हमें स्किन को मॉइस्चराइज़ करते हैं उस तरह से हमें लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी है। अब हमारा अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब हो चुका मॉइस्चराइज़र, ये हमें प्राइमर की जगह एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। ये भी काफ़ी अच्छा काम करता है प्राइमर की जगह और स्किन को अच्छे से हाइड्रेट कर देता है और स्किन को नुकसान भी नहीं करता है। इसे दो मिनट के लिए हम छोड़ देंगे एब्जॉर्ब होने के लिए। दोस्तों यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा लाइट और कोई फ़िल्टर नहीं है, जिससे आपको एक्चुअल जो मेकअप लुक निकल कर आया था उसका एक्चुअल आपको लुक यहाँ पे पता लग सके। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर प्राइमर लिया है। ये हाइलाइटिंग का काम भी करता है, अगेन प्राइमर का काम भी करता है। लगा के हम एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। फेस पे ये ग्लो भी देता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे इनसाइड का एच डी कंसीलर लिया है, थोड़ा थोड़ा लगाऊंगी और पहले फिंगर्स यहाँ पे अपनी कम कर लूँगी और फिंगर की हेल्प से स्पीड मैंने यहाँ फास्ट कर रखी है। आपको हल्के हल्के हाथों से फिंगर से इसको डैब डैब करके ऐसे सेट करना है। फिंगर रब करने से क्या होता है दोस्तों, वार्म हो जाती है तो प्रोडक्ट के अच्छे से हमारे स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है क्योंकि वो हीट से मेल्ट हो जाता है अच्छे से। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर लूँगी और बहुत थोड़ी क्वांटिटी में लेना है क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा समर नहीं है। बहुत ज़्यादा पाउडर लगाएंगे तो वो स्किन ड्राई फील देगा और मेकअप क्या है पैची हो जाएगा। उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का यहाँ पे अपना आई शेडो पैलेट लिया। इसमें से थोड़ा सा मैंने मीडियम ब्राउन शेड लिया है जिसको मैंने अपनी पूरी क्रीज पे, पूरी transition shade as a transition और आईलिड पे एक तरह से बेस बना लिया था, ताकि क्योंकि मुझे आज थोड़ा सा न्यू टाइप यानी कि ब्राउनिश टाइप मेकअप करना था क्योंकि मेरी ड्रेस ऑफ वाइट और लाइट ब्राउन टाइप कलर की थी। उसके बाद मैंने ये डार्क ब्राउन कलर लिया है फ्लैट ब्रश से और मैंने आउटर वी पे या वन फोर्थ आउटर भी पे मैंने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया है और दोनों कलर को बाद में आपस में ब्लेंड कर लिया है ताकि कोई हार्श लाइन अलग से ना दिखे। तो यहाँ पे मैं ब्लेंडिंग कर रही हूँ ताकि कुछ अलग से हार्श लाइन ना दिखे। ये करने के बाद हम दोस्तों मैंने यहाँ पे लिया है अपना मेकअप रेवोल्यूशन का ये शिमरी वाला आई शेडो पैलेट। इसमें से मैंने ये कॉपरिश ना लाइट गोल्डन है not copperish golden colour लिया मैंने और ये कॉपरिश लाइट दोनों को मैंने मिक्स करा और ये कलर मैंने अप्लाई करा जो बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो दोस्तों आप भी इस तरह से ना दो कलर मिक्स करके एक नया कलर बना सकते हैं क्योंकि हम सेम सेम कलर लगा के कई बार बोर हो जाते हैं। तो इससे क्या है, आई मेकअप काफ़ी अच्छा लग रहा था और जो कलर बनकर आया था बहुत ही मतलब ड्रेस और आई मेकअप के साथ परफेक्ट जा रहा था। इसको लगाने के बाद मैंने यहाँ पे फिर अपना कंसीलर लिया, थोड़े से डार्क सर्कल्स हैं हल्के से उनको हाइड करने के लिए, यहाँ पे तिलविल हैं और जहाँ पे मुझे पिगमेंटेशन लग लग रही थी वहाँ पे मैंने इसको लगा लिया और अच्छे से डैम ब्यूटी ब्लेंडर से इसको मैंने सेट कर लिया। आंखों के नीचे दोस्तों जब भी सेट करें ऊपर की तरफ देखते हुए इस तरह से करें तो क्या है बहुत फिनिशिंग आती है और लाइंस फाइन लाइंस वगैरह अच्छे से हाइड हो जाती हैं। तो यहाँ पे फिर मैंने एन वाई बे का फाउंडेशन लिया, इसका शेड है नंबर एट। आप अपने स्किन टोन के हिसाब से लीजिएगा। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, ये कवरेज मीडियम देता है लेकिन मेरी स्किन को काफ़ी सूट करता है और काफ़ी बजट फ्रेंडली है। तो ये मैंने पहले अपने फिंगर्स की हेल्प से इस तरह से पूरे फेस पे फैला लिया, फिर मैंने इसको बाद में ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से सेट कर लिया। और दोस्तों फाउंडेशन लगाते समय ध्यान रखें नोज़ के पास, हेयर लाइन के पास, ईयर्स पे जितना आपका नेक आगे से दिख रहा है सारे पोर्शंस को ज़रूर कवर करें ताकि जो आपकी जो स्किन है वो ओवरऑल एक जैसी लगे। तो यहाँ पे देखिए अब मैं ब्यूटी डैम ब्यूटी ब्लेंडर से इसको अच्छे से डैप डैप करके सेट कर रही हूँ जिससे कि सारा इवनली स्प्रेड हो जाए और जो एक्सेस प्रोडक्ट है वो हमारे ब्लेंडर में आ जाए। अगेन मैंने लूज़ पाउडर लिया, लूज़ पाउडर बहुत थोड़ा लेंगे। सबसे पहले मैं आंखों के नीचे लगाऊंगी ताकि यहाँ पे मेरी जो आंखों के नीचे मैंने कंसीलर लगाया था वो अच्छे से सेट हो जाए, उसमें कोई लाइक गड़बड़ ना हो। उसके बाद मैं पूरे फेस पे स्पेशली जहाँ मुझे पसीना आता है बहुत थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में, आप देख रहे हैं बहुत थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में लगाना है, बहुत ज़्यादा लगाएंगे तो अगेन फेस ड्राई लगेगा क्योंकि अभी इतनी गर्मी नहीं है कि हमें बहुत ज़्यादा एक्सेस में कॉम्पैक्ट पाउडर या लूज़ पाउडर का यूज़ करना पड़े। उसके बाद मैंने स्पूली से आईब्रोज़ कम कर लिए, मैंने अपनी वेट एंड वाइल्ड के आईब्रो फिलिंग किट से अपने आईब्रोज़ को फिल कर लिया है। दोस्तों उसकी डिटेल वीडियो मेरे चैनल पे है, कैसे आईब्रोज़ फिल करने चाहिए आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करती हूँ, नेचुरल सा लुक ही देना पसंद करती हूँ। तो यहाँ पे आईब्रोज़ हो चुकी हैं फिल। मैंने फिर यहाँ पे ब्लू एलिगेंस का ये लिपस्टिक लिया है, ब्राउन शेड में है। आज मैं क्या करने वाली हूँ दोस्तों, मैं इससे ना पहले बहुत मोटा सा ना कॉर्नर पे फ्लैट ब्रश की हेल्प से एक विंग बनाने वाली हूँ। ये भी एक हैक है, कभी आपको कलर्ड लिपस्टिक कलर लाइनर लगाने का मन हो आपके पास ना हो तो आप लिक्विड लिपस्टिक से इस तरह से कलर आईलाइनर अप्लाई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। और कभी-कभी दिल करता है कि कुछ डिफरेंट क्रिएट करा जाए क्योंकि वही सेम ब्लैक कलर का लगाते लगाते हम बोर हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोने पे मैंने ब्राउन कलर का अच्छे से विंग निकाल के एक लाइनर लगा लिया है बोल्ड सा। उसके बाद मैंने क्या करा, ब्लैक कलर से इसकी आउटलाइन करी। जिस तरह से हम जैसे कलरिंग करते हैं ना कि पहले कलर करके फिर उसकी आउटलाइन करते हैं चारों तरफ, तो इस तरह से मैंने बहुत लेकिन थिन करी थी, थिक नहीं करी थी, जिससे कि जो मेरा मेन फोकस है वो मेरे ब्राउन कलर पे ही रहे। आउटलाइन करने से क्या है, एक फिनिशिंग आ जाती है और थोड़ा सा वो कलर जो है ब्राउन कलर मेरा पॉपअप होके आ रहा था। तो देखिए आप इस इस तरह से मैंने बिल्कुल बारीक से एक लाइन लगा ली थी। उसके बाद मैं यहाँ पे पैक का न्यूड काजल लगा रही हूँ। आप चाहें तो आप ब्लैक भी लगा सकते हैं, लेकिन आजकल न्यूड का ज़्यादा ट्रेंड है और जब हमें आइज़ को थोड़ा बड़ा दिखाना होता है तो न्यूड या वाइट का हम आई शेडो का यूज़ करते हैं, तो उससे हमारी आइज़ भी बड़ी दिखती हैं। फिर मैंने सेम यहाँ पे डार्क वाला वही ब्राउन कलर का आई शेडो लिया है और आइज़ के नीचे अच्छे से, ताकि मेरा काजल स्मज ना हो और आई मेकअप कंप्लीट सा लगे एक लाइक मैंने डैब डैब करके थोड़ा सा अप्लाई कर लिया है दोनों आइज़ पे। अब मैं कॉन्टोर के लिए यहाँ पे एन वाई बे की कॉन्टोर स्टिक ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे नोज़ को कंटोर करा और अपनी चिक्स पे कंटोर करा और अगेन मैंने फिंगर्स को वार्म करके हल्का हल्का देखिए आप कितने अच्छे से सेट हो गया है। और बाद में जो था एक्सेस वो मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से अपना रिमूव कर दिया, मतलब सेट कर लिया था। रिमूव क्या करना था, उसे सेट करना था। फिंगर्स को मैं ज़्यादातर दोस्तों मैं फिंगर की हेल्प से ही करती हूँ नोज़ को कंटोर। देखिए आप बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, काफ़ी अच्छे से हो जाता है। तो ज़रूरी नहीं हर काम के लिए हम ब्रश का ही यूज़ करें। तो यहाँ पे दोनों कंटोर सेट करने के बाद मैंने यहाँ पे अपना ब्लू हेवन का ये लिप ब्लश लिया। दोस्तों बहुत ही अच्छा है, बहुत ही क्रीमी है। पूरी मैंने साम विंटर सीजन इस बार यही यूज़ करा है और सिर्फ एक डॉट लगता है, इससे आपके दोनों चिक्स पे, नोज़ पे, चिन पे सब जगह अच्छे से कवर हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैं स्पॉट स्पॉट इस तरह से लगाऊंगी। बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट दोस्तों एक साथ नहीं लगाना होता है, क्योंकि ज़्यादा लगाने के बाद कम करना मुश्किल होता है। कम को आप फिर भी बाद में करेक्ट कर सकते हो, यानी कि थोड़ा सा ज़्यादा अगर आपको कम लगे तो ज़्यादा लगा सकते हो। यहाँ पे हल्की हल्की फिंगर्स से डैब डैब करते हुए मैंने इसको सेट करा। फिर बाकी मैंने बाद में ब्यूटी ब्लेंडर से दोनों को अपनी कंट्रोल लाइन को और अपनी ब्लश को अच्छे से मर्ज कर लिया ताकि कोई हार्श लाइन ना दिखे। फिर मैं अपने वेट एंड वाइल्ड का हाईलाइटर ले रही हूँ, जिसे मैंने चिक बोन पे लगाया, सेंटर ऑफ नोज़ लगाया, फोर हेड पे लगाया, चिन पे लगाया, क्यूपिड बो पे लगाया। और दोस्तों आज मैंने थोड़े आईब्रोज़ को हाईलाइट करने के लिए आईब्रोज़ का जो हमारा ये आर्च वाला एरिया होता है, जो उठा हुआ एरिया होता है, वहाँ पे मैंने हल्का सा इसको लगाया ताकि थोड़ी जो मेरी आईब्रोज़ हैं वो उठी हुई लगे, क्योंकि ये नाइट लाइक मेकअप था, मैं बर्थडे पार्टी में जा रही थी तो वहाँ के लिए रेडी हो रही थी। तो ये देखिए मैंने ये हल्का सा हाइलाइटर लिया, वही सेम वेट एंड वाइल्ड का, और मैंने आईब्रोज़ के नीचे यहाँ पे अप्लाई कर लिया। फिर मैंने यहाँ पे लिया फेसेस कनाडा का मस्कारा, और मस्कारा मैंने थोड़ा सा ज़्यादा मतलब दो तीन कोट लगाए थे। लैशेज़ ना एकदम मतलब बहुत ही प्यारी सी लग रही थी मतलब। तो कभी फेक लैशेज़ लगाने का ना मन हो तो अच्छे से आप थोड़ा सा टाइम ज़रूर देना पड़ता है, ये पेशेंस वाला काम है। तो स्पीड मैंने यहाँ पे फास्ट कर रखी है, बहुत आपको आराम से करना है। तो मैंने यहाँ पे दो तीन कोट लगाए थे, तो आप ध्यान से देखेंगे तो लैशेज़ काफ़ी अच्छी लग रही हैं। फिर मैंने ब्राउन ब्राउन कलर का लिप लाइनर लिया, उसे आउटलाइन करा। फिर वही सेम कलर लिया मैंने लिपस्टिक का, जिससे मैंने लाइनर लगाया था। ब्लू हेवन की ये काफ़ी अच्छा सा शेड है, खाली आप ये भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन बाद में मैंने एक थोड़ा सा लाइट शेड लेके, ये देखिए जस्ट हब का ये लाइट ब्राउन शेड है, इसको मैंने ओम्ब्रे इफेक्ट देने के लिए लिपस्टिक में बीच में मैंने इसको अप्लाई करा था थोड़ा सा ही, क्योंकि ये काफ़ी ड्राई हो चुका है।
लेकिन मेरा काम चल गया था। उसके बाद फिर लास्ट में मैंने लिप ग्लॉस लगा लिया था ये सब करने के बाद, जिसकी मैं क्लिप शूट करना भूल गई बिकॉज़ मेरे को हो रही थी देर, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। तो यहाँ आप ले सकते हैं लिपस्टिक का कलर एकदम चेंज हो गया, कितना अच्छा लग रहा था। This is my final look दोस्तों। तो यहाँ पे मैं रेडी हो चुकी हूँ। अगेन कोई फ़िल्टर नहीं है, कोई एक्स्ट्रा लाइट नहीं है। आप देख सकते हैं मेकअप कितना सेटल्ड हुआ है, हाईलाइटिंग भी लग रहा है, नेचुरल भी लग रहा है, कुछ ओवर नहीं लग रहा है और न्यूड सा है। आप डे टाइम में भी इस फंक्शन को मतलब इस मेकअप लुक को आराम से कर सकते हैं। कभी कुछ डिफरेंट करना हो, सिंपल सा करना हो या कुछ ज़्यादा बोल्ड ना करना हो तो इस मेकअप लुक के साथ आप जा सकते हैं। लिपस्टिक आप और ज़्यादा न्यूड अप्लाई कर सकते हैं, वो भी इस आई मेकअप और इस मेकअप के साथ परफेक्टली जाएगी। तो this is my final look. I hope आपको ये मेकअप लुक अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। छोटे से बेल आइकन होता है उससे भी हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिल सके। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। तब तक के लिए आप सबको राधे राधे।